नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में ये जो चीज़ देख रहे हैं ये एक टॉर्च लाइट है DP LED कंपनी का। इसके ऊपर में एप्पल आईफोन का लोगो बना हुआ है और ये टॉर्च लाइट को चारों तरफ से देख लीजिए, कुछ इस तरीके का ये टॉर्च लाइट दिखता है। और इसके नीचे की साइड में इसके बारे में सब कुछ डिटेल में लिखा हुआ है। और ये टॉर्च लाइट ख़राब हो चुका है, इसलिए मेरे पास में रिपेयर होने के लिए आया है। तो इसमें क्या दिक्कत है मैं आपको बता देता हूँ। इसको खोल के ये कुछ इस तरीके से खुलता है और यहाँ पर इसका स्विच है जो कि अभी बंद है। अभी मैंने स्विच को ऑन करता हूँ तो देखिए स्विच को ऑन करने से यहाँ पर लाइट थोड़ा सा जला, उसके बाद में बिल्कुल डीम हो गया। आप लोग देख सकते हैं बहुत ही धीमे से यहाँ पर सारे एलईडी जल रहे हैं। और अभी मैंने इसको दो स्टेप में ऑन करता हूँ तो देखिए यहाँ पर हाई में ऑन करने से भी हमारा एलईडी वही धीमे से जलते हैं, कुछ भी यहाँ पर लाइट नहीं आ रहा है। तो यही प्रॉब्लम इस टॉर्च लाइट में दिखाई दे रहा है। तो हमें क्या करना पड़ेगा, इसको ठीक करना पड़ेगा। ठीक करने के लिए इसका जो ये नीचे वाला साइड है इसको हमें खोलना पड़ेगा। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं दो स्क्रू है और यहाँ पर दो स्क्रू है, टोटल चार स्क्रू है। और ये चारों स्क्रू को मैंने स्क्रू ड्राइवर के माध्यम से सबसे पहले खोल लेता हूँ। तो देखिए दोस्तों, मैंने चारों स्क्रू को खोल लिया हूँ और ये इसका ऊपर का जो कवर है ये खुल चुका है। और यहाँ पर इसका बैटरी आप लोग देख सकते हैं जो कि चार वोल्ट का लीड एसिड बैटरी है। और यहाँ पर देख सकते हैं चार्जिंग पोर्ट है और ये चार्जिंग एलईडी इंडिकेटर है। तो ये चार्ज सही से होता है, चार्जिंग में कोई दिक्कत नहीं है। मैं इसको चार्ज करके भी आपको दिखा देता हूँ। इसको चार्ज करने के लिए 220 वोल्ट एसी सप्लाई देना पड़ता है। तो ये 220 वोल्ट एसी सप्लाई का दोनों वायर है, इनको मैंने ये दोनों पिन के साथ में लगाता हूँ। तो देखिए हमारा जो चार्जिंग का एलईडी है वो हमारा जल रहा है। तो इसका मतलब ये हमारा चार्ज सही से होता है, लेकिन ये हमारा लाइट बिल्कुल भी नहीं देता है। तो इसका मतलब इसका जो बैटरी है वही ख़राब हो चुका होगा। तो हम क्या करेंगे, इसका जो बैटरी का वोल्टेज है इसको चेक करेंगे कितना वोल्टेज इस बैटरी में है। तो वोल्टेज चेक करने के लिए मैंने मल्टीमीटर को ले रहा हूँ और मल्टीमीटर को मैंने 20 वोल्ट डीसी में लगा देता हूँ। और इसके बाद में मल्टीमीटर का दोनों प्रोब को मैंने बैटरी का प्लस और माइनस पर लगाता हूँ। तो देखिए यहाँ पर हमारा मल्टीमीटर में कितना वोल्टेज दिखा रहा है, देख सकते हैं 3.88 ऐसा कुछ वोल्टेज दिखा रहा है। लेकिन ये वोल्टेज धीरे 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 घटता जाएगा, आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर धीरे धीरे घट रहा है। तो ये धीरे धीरे घटते घटते यहाँ पर जीरो पर आ जाएगा। तो इसका मतलब दोस्तों ये जो बैटरी ये बहुत ही पुराना हो चुका है, जिस वजह से ये बैटरी अच्छे से बैकअप नहीं दे पा रहा है। तो हम क्या करेंगे, इस प्रकार का एक नया बैटरी यहाँ पर लगा देंगे। तो देखिए दोस्तों, अभी मैंने इस प्रकार का एक नया बैटरी ले रहा हूँ, फोर वोल्ट वन एम्पेयर का अकारी कंपनी का लीड एसिड रिचार्जेबल बैटरी। आप कोई भी कंपनी का ले सकते हो, लेकिन फोर वोल्ट वन एम्पेयर का इस टॉर्च में लगा हुआ है, तो हम यहाँ पर फोर वोल्ट वन एम्पेयर का लगाएंगे। आपका जितना भी एम्पेयर का बैटरी लगा हुआ होगा उतना ही एम्पेयर का लगा दीजिएगा। तो ये जो बैटरी है दोस्तों, इसमें प्लस माइनस लिखा हुआ होता है और यहाँ पर प्लस और माइनस का दोनों पिन है। तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले ये दोनों पिन को काट के छोटा कर लेंगे और यहाँ पर हम दोनों तार को सोल्डरिंग कर देंगे ये पुराना बैटरी से हटा के। तो ये देखिए मैंने दोनों पिन को काट के छोटा कर लिया हूँ। अभी दोस्तों मैंने ये दोनों पिन के ऊपर थोड़ा थोड़ा सोल्डरिंग कर देता हूँ और इसके बाद में ये जो दोनों तार है इनको मैंने यहाँ से हटा देता हूँ और इसके बाद में ये दोनों तार को मैंने यहाँ पर सोल्डरिंग कर दूंगा।
दोस्तों रेड कलर का जो तार होता है वो प्लस के लिए होता है, तो इसको मैंने बैटरी का प्लस में सोल्डरिंग कर दिया हूँ। और ब्लैक कलर का जो तार होता है वो माइनस के लिए होता है, तो इसको मैंने बैटरी का माइनस में सोल्डरिंग कर देता हूँ। तो देखिए दोस्तों सोल्डरिंग हमारा अच्छे से हो चुका है। और अभी मैंने क्या करता हूँ, इसका स्विच को ऑन करता हूँ। तो देखिए दोस्तों स्विच को ऑन करते ही हमारा जो लाइट है वो बिल्कुल बढ़िया से जल रहा है। ये देखिए हाई में जल रहा है और यहाँ पर कोई भी दिक्कत नहीं है, आप लोग देख सकते हैं ये बढ़िया से जल रहा है, आप लोग देखिए। तो अभी हमारा ये जो लाइट है ये बिल्कुल सही हो चुका है। तो अब हम क्या करते हैं, ये जो बैटरी है इसको पैक कर लेते हैं कुछ इस तरीके से। ये यहाँ पर था और इसके बाद में दोस्तों इसका जो ऊपर का कवर है इसको हम यहाँ पर लगा देते हैं और यहाँ पर इसका जितने भी सारे स्क्रू थे इनको हम टाइट कर लेते हैं। तो दोस्तों बस इतना ही, हमारा जो बैटरी है ये ख़राब हो चुका था और हमने बैटरी को बदल दिए और हमारा जो ये लाइट है ये बिल्कुल सही हो चुका है। आप लोग देख सकते हैं ये बढ़िया से लाइट दे रहा है। दोस्तों मैं आशा करता हूँ कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो पसंद आई है तो इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिए और इस प्रकार का वीडियो देखने के लिए हमारा इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए।